तो मूवी के शुरू होते ही हम स्क्रीन पर एक टेक्स्ट को देखते हैं जिसका ये मतलब था कि 1948 में स्लेवरी और स्लेव ट्रेट को यूमन राइट्स के दुआरा पूरी दुनिया में बेन कर दिया गया है लेकिन आज भी 28 लाग से जादा लोगों की स्लेवरी होती है अब जिने स्लेवरी का मतलब नहीं मालूम मैं उने बता दू कि स्लेवरी का मतलब होता है कि दूसरों की गुलामी करना मतलब कि दुनिया में आज भी गुलामा को बेचा और खरीदा जाता है जो कि हुमन राइट्स के द्वारा बेन कर दिये गए है दोस्तों ये मूवी सत्य घटना पर आधरी थे लेकिन ऐसा नहीं है कि इस मूवी में जो जो भी बता गया है वो पूरी तरह से सच हो या तो फिर हम ऐसा कह सकते हैं कि ये मूवी सत्य घटना उसे इंस्पायड है अब हम यहाँ पर सेमी नाम के एक आदमी को देखते हैं जो कि स्लेव ट्रेट करता था और ये डीलर था स्लेव ट्रेट का मतलब होता है कि लोगों को किड्डनेप करके उन्हें गुलाम बना लेना और उनसे जबरदस्तिक काम कराना सेमी का ये काम था कि लड़कियों पर नज़र रखके उन्हें किड्नेप करवा कर उन्हें लोगों को बेज देना लेकिन यह स्लेवरी, काम करवाने या फिर फिजिकल नीट्स को पूरा करने के लिए नहीं बलकि किसी और चीज के लिए होती थी जो कि आप मूवी में आगे देखेंगे यहाँ पर किड्नेप हुई लड़कियों को किसे जानवरों की तरह लाकर उनका वजन करवा कर उन पर गर्म सलाकों से निशान लगा देते हैं जिससे कि उनके मालिक की पेचान हो जाए ठिक जानवर कोई ही तरह जैसे के जानवर उपर गर्म लोही की रोड से निशान लगाते हैं ताकि उनके मालिक का पता लगाया जा सके अब यहाँ पर सेमी अपने क्लाइंट फिलिप को एक लड़की दिखाता है जो उसने किड्नेप करकर रखी हुई थी यह लड़की जानवर वाले पिंजरे में केद थी और उसके शरीर पर कुछ निशान बने हुए थे जिससे कि फिलिप उस लेव मतलब कि उस लड़की को नहीं खरीदता और इस सीन यही पर कट हो जाता है फिर नेक्स्ट सीन में हम एक मेरी नाम की लड़की को देखते हैं जो की एक एनिमल होस्पिटल में थी क्योंकि उसके पालतु बिल्ली बिमार थी और सरजरी के दोरान उसकी प्यारी बिल्ली मर जाती है जिससे की मेरी को बहुती दुख होता है लेकिन मेरी के बॉइफ्रेंड को इसकी कोई भी चिंता नहीं थी उसे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता मेरी एक फ्लावर शॉप चलाती थी और उसकी फाइनेशल कंडिशन बहुती खराब थी सेमी की नजर मेरी पर पड़ जाती है और वो सीधे अपने क्लाइंड को मेरी की इंफोर्मेशन देता है अब हम यहाँ पर सेमी के क्लाइंड फिलिप के बेगराउन में थोड़ा सा जान लेते हैं फिलिप एक बहुती ज़्यादा अमीर आदमी था और उसकी एक पेट थी जिसका नाम था तारा वो उससे बहुती ज़्यादा प्यार करता था और तारा के जाने के बाद में फिलिप को उससे अच्छी दोस्त कहीं नहीं मिली पेट्स इंसान के जीवन का एक बहुत घुपसरत पाठ होते हैं वे जी भरकर अपने मालिक को खुशया देते हैं लेकिन अपनी कमर उमर के कारण वो जल्दी ही ये दुनिया छोड़कर चले जाते हैं फिलिप एक AC पेट को ढूंड रहा था जो की हमेशा उसका साथ रहे एक AC पेट जो की एक यूमन पेट हो फिलिप मेरी के पास में फ्लावर खरीडने जाता है और वो उसे उदास देखकर उसकी उदासी का कारण पूछता है और मेरी उसे ये बताती है कि उसने अभी हाली में अपने पालतू पेट को खो दिया है मेरी बिलकुल ही अकेली है और उसका साथ में उसका दुख शेर करने वाला कोई भी व्यक्ति नहीं है फिर फिलिप मेरी से फूल लेकर उसे लंच ओफर करता है और उसे पेसे देकर वहाँ से चला जाता है अपने घर पहुशते ही मेरी का लेंडलोड उससे रेंट मांगता है और उससे कहता है कि अगर उसने रेंट जल्दी नहीं चुकाया तो उसे ये घर खाली करना होगा जिसके बाद में मेरी जो अपने घर के अंदर पोश्टी है तो उसे हॉस्पिटल से एक लेटर मिलता है जिसमें ये लिखा हुआ था कि अगर मेरी ने सरजेरी के पेसे जमा नहीं किये तो उसकी बिल्ली उसे वापस नहीं मिलेगी मेरी को बहुत गुसा आता है और वो दुखी भी थी जिसके बाद मेरी फिलिप के साथ में लंच पर चली जाती है और फिर मेरी रेस्टोरेंट में ही फिलिप को अपनी सारी परेशानी बताती है जिससे सुनने के बार में फिलिप मेरी को 10,000 डॉलर का चेक देता है और उससे केता है कि वो अपनी पेट को हॉस्पिटल से लेकर आए और वो उसकी प्रॉपर्टी में उससे दफनाने की प्रोसेस भी कर सकती है जिससे की मेरी को ये लगता है कि फिलिप शायद उसकी जिंदगी में एंगल बनकर आया है लेकिन मेरी को ये नहीं पता होता कि इस दुनिया में बीना किसी फायदे के कोई भी इंसान किसी की मदद नहीं करता अब scene change होता है और हम यह देखते हैं कि एक लड़का अपनी girlfriend के साथ में किसी gangster के पास आया है और वो उससे कुछ पेसे उधार मांग रहा है लेकिन इस लड़के ने उस gangster के पेले ही 20,000 डॉलर नहीं दिये थे जिसके बदले में वो अपनी girlfriend को उस gangster के पास में एक महीने के लिए छोड़ देता है और फिर यह gangster इस लड़की जिसका नम निकी था उससे एक contact sign करवाता है और यह gangster वही था human slavery का धंदा करने वाला contact sign होने के बाद में gangster अपने आदिमियों के साथ में निकी को पकड़ता है और उसके गले में एक chain डालकर एक human pet बना लेता है अगेंसीन चेंज होता है और मेरी फिलिप के दिये हुए पेसे से अपना rent पे करती है और फिर animal hospital से अपनी बिल्ली को लेकर आती है जिसके बाद में फिलिप का driver मेरी को लेने के लिए उसका घर पर बहुत जाता है ताकि वो दोनों मिलकर पूरे रिती रिवाज से मेरी की बिल्ली को दफनाए क्योंकि मेरी का और कोई भी नहीं था और उसे अपनी बिल्ली के खोने का बहुत ज़्यादा दुख था फिलिप के घर पूशने के बाद मेरी ये देखती है कि उसका घर बहुत ज़्यादा बढ़ा है पहले फिलिप मेरी को अपनी पूरी property गुमाता है और फिर उसे अपनी housekeeper रिटा से मिलवाता है जिसके बाद मेरी की बिल्ली को दफनाने की process करते हैं मेरी की बिल्ली को दफनाने के बाद में फिलिप उसे अपनी पेट तारा के बारे में बताता है और वो मेरी को तारा के कुछ चीज़े भी दिखाता है फिलिप के अनुसार उसकी न तो वाइफ थी और नहीं उसकी कोई गलफ्रेंट थी उसकी बस एक पेट थी जो की अब नहीं रही फिर हम यह देखते हैं कि फिलिप मेरी को उसका पेट बनने का ओफर देता है और वो उसके बदले उसे 10,000 रुपे पे करेगा सिर्फ दो दिनों के लिए यूमन पेट बनने के दोरान में मेरी को सिर्फ अपने मालिक को प्यार करना था और इस दोरान मेरी को बिना कपड़ों के एक जानवरगी तरह रहना था मेरी ऐसा करना तो नहीं चाती थी लेकिन पेशो की कमी होने के कारण उसे ऐसा करना पड़ता है जिसके बार में फिलिप उसे तारा का बेल्ट पहनाता है जो की एक रिमोट से कंट्रोल होता था अगर मेरी फिलिप की बात नहीं मानेगी तो वह रिमोट का बटन दबाएगा जिससे की मेरी के गले में जो बेल्ट है उसमें एक बहुती तेज उसे शौक लगेगा और फिर मेरी अपने कपड़े उतार कर जानवरों की तरह रहती है और फिलिप उसे एक चेंड से बांद कर अपने गार्डन में घुमाने के लिए ले जाता है वो ना तो बात कर सकती थी और ना ही अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकती थी अब फिलिप उसका मालिक था वो डिसाइड करेगा कि कभ उसे खाना मिलेगा और कभ उसको ट immersion जाने दिया जाएगा और फिर हमें देखते हैं कि दो दिनों तक ऐसे ही चलता है मेरी फिलिप की पेट बनकर रहती है और फिलिप मेरी का मालिक बनकर जिसके बाद में मेरी को भी ऐसे ही अच्छा लगता है क्योंकि उससे यहाँ पर बहुत सारा प्यार मिल रहा था और फिर मेरी यह डिसाइड करती है कि वो एक और दिन ऐसे रह सकती है लेकिन फिलिप और मेरी के इस मालिक और पेट वाले रिलेशन को देखकर रीटा को बहुत ज़्यादा चिंता होती है और यही हालत थी निकी की क्योंकि उसका बॉइफ्रेंड पेसे नहीं चुका सकता था और अब निकी को ऐसे ही रहना होगा इधर हमें देखते हैं कि फिलिप मेरी को बार-बार शौक देता है और फिर एक दिन फिलिप के पास में उसका एक फरेंड आता है जो कि स्लेव टेडिंग करता था वो मेरी को देखकर बहुत ज़्यादा इंप्रेस होता है क्योंकि मेरी की बोड़ी पूरी क्लीन थी और वो बहुत ज़्यादा तंद्रुस्ती भी थी वो फिलिप को ये कहता है कि फिलिप मेरी को ट्रेड मार्केट में बेच कर बहुत ज़्यादा पेसे कमा सकता है जिससे सुनकर फिलिप नाराज हो जाता है और अपने फ्रेंड को दमका देता है यहाँ पर मेरी का human pet की तरह रहने का समय खतम हो चुगा था लेकिन फिलिप मेरी को ये offer करता है कि वो और अगले 6 मैने तक उसकी personal pet बनकर रह सकती है जिसके बदले में वो उसे कई धेर सारे पेसे देगा अगर मेरी ऐसा करती है तो उसे एक contact sign करना होगा और इस contact के अनुसार 6 मैने तक उसका मालिक फिलिप होगा और उसे उसकी ownership भी मिल जाएगी फिलिप मेरी से कहता है कि अगर वो उसका offer accept करती है तो वो यही पर अपने कपड़े उतार कर उसके जूतों को किस करें मेरी पेसो के लिए ऐसा करने के लिए राजी हो जाती है और वो तुरंट अपने कपड़े उतार कर फिलिप के जूतों को किस कर देती है जिससे कि ये साबित हो जाता है कि मेरी अगले 6 महीने तक उसकी private human paid बनकर रहने चाहती है मेरी वो contact को sign कर देती है जिसके बार में उससे लाया जाता है register करने के लिए जहांपर पहले उसका वजन होता है और फिर उसके hips पर गरम लाल लोहे की road से फिलिप के नाम का take लगा दिया जाता है जिसके बार में मेरी को फिलिप के घर में लाया जाता है और जाते ही पहले उसे नहला कर साफ सुत्रा करते हैं फिर हम यह देखते हैं कि अगले कुछ दिनों तक फिलिप मेरी के साथ में अपनी पेट तारा के जैसे रहता है वो जहाँ पर भी जाता है मेरी को अपने साथ में अपने पेट की तरह लेकर जाता है जिसके बार में फिलिप एक गेदरिंग में जाता है जहाँ पर बस वही लोग आते हैं जिनके पास में अपना personal human pet था यह जगह एक बहुती ज़ादा underground जगे थी यहाँ पर सिर्फ female pet नहीं बलकि male pets भी थे जिसके बाद में यहाँ पर एक party organize होती है और इस party के दोरान में सब की नजर होती है मेरी पर और कुछ slave dealers भी अपनी बुरी नजर से मेरी को देखते हैं यहाँ पर गलती से फिलिप की जेप से मेरी का pet number गिर जाता है जो कि फिलिप की मेरी पर ownership की निशानी था और फिर यही पर ये dealer उस number को चुरा लेते हैं और फिर मेरी को उसके pet number के जरिये बेची देते हैं फिलिप जब वापस अपने घर आता है तो यहाँ पर अब उसकी पतनी भी वापस आ चुकी थी लेकिन फिलिप ने मेरी को ये जूट बोला था कि उसकी कोई पतनी या फिर girlfriend नहीं है जिससे कि मेरी को थोड़ा uncomfortable लगता है लेकिन फिलिप की वाइफ भी human pet को देखकर खुश थी मेरी की फिलिप से दूरिया अब बढ़ती जा रही थी मेरी को अब अलग रखा जाता था क्योंकि फिलिप अब अपनी वाइफ को time देता था और फिर कुछ लोग फिलिप के घर पर आते हैं मेरी को लेने के लिए क्योंकि मेरी को धोके से slave traders ने auction में बेज दिया था जिसके बाद में dealer फिलिप को phone करके ये बताता है कि उसने ownership number खो दिया था जिससे कि उन्होंने मेरी को online auction में बेज दिया ये लोग आकर मेरी को बेहोशी का ingestion लगा देते हैं और उसे ले जाने की कोशिश करते हैं लेकिन semi वहाँ पर आ जाता है और उन्हें धमका देता है जिससे कि वो यहाँ से भाग जाते हैं फिलिप और उसकी wife अब ये चाते थे कि मेरी वापस अपनी life में चली जाए लेकिन मेरी ऐसा नहीं करना चाती थी क्योंकि अब उसे अपने मालिकों से प्यार हो गया था मेरी एक पालतु जानवर की तर पिंजरे में बंद रहा करती थी जहांपर रीटा उसे समझाती है कि उसे वापस अपनी पुरानी life में चले जाना चाहिए और फिंड रीटा एक दिन ये देखती है कि मेरी कोई भी रिस्पोंस नहीं कर रही है और वो मर चुकी है क्योंकि मेरी को अपने मालिक से दूर नहीं जाना था और उसे इस बात का बहुती गहरा सदमा लगा था लास्ट सीन में हम ये देखते हैं कि फिलिप मेरी के एशेस को पानी में बहा रहा है और वो अपनी पेट यानि की मेरी को याद कर रहा है मूवी के लास्ट सीन में एक स्क्रीन पर एक डाटा शो होता है जिसमें लिखा था कि किन किन देशों से और कहां कहां पर humans को बेचा और खरीदा जाता है जिसमें कि हमारे देश इंडिया का नाम भी शामिल था तो दोस्तों ये था पेट मूवी का explanation आपने देखा किसे कोई इंसान अपने फायदे के लिए दूसरे मासुम इंसान की जिन्दगी खराब कर देता है इस मूवी में slavery के एक अलगी section को दिखाया गया है जहां पर labor या फिस sexual interest के लिए नहीं बलकि पालतु जानवर बनाने के लिए इंसानों को खरीदा जाता है मेरी पहले बस पेशों के लिए पेट बनती थी लेकिन समय के साथ साथ उसे अपने मालिक से प्यार हो गया जैसा कि आपको पताई होगा कि हमें हमारे पेट से और हमारे पेट को हमसे कितना प्यार होता है दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही और आप सभी को एक बहुत बड़ा वाला thank you क्योंकि हम लोगों ने 40,000 सब्सक्राइबर को कम्प्लिट कर लिया है और ये सब आप लोगों की ही वज़े से हुआ है मैंने सोचा तो था कि आप लोगों के लिए एक गिव अवे रखा जाए लेकिन लोगडाउन के वज़े से सब को चोपट हो गया और इसलिए में आप लोगों की तरफ से जरूरत मन लोगों की हेल्प करूंगा जिसका क्रेडिट सिर्फ आप लोगों को जाएगा थेंक्यू गाइस फॉर अलवेस सपोर्टिंग आई होब जल्दी हम लोग 25,000 सब्स्राइबर भी पूरे कर लें तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और मुवी के साथ में